नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं इस समय देश का सबसे प्रतिष्ठित कार्यक्रम आर पार। जनादेश का संदेश। इस मुद्दे पर बहस इसलिए जरूरी है क्योंकि 2024 का जनादेश आने के बाद दिल्ली से हरियाणा तक, बिहार से महाराष्ट्र तक और पंजाब से उत्तर प्रदेश तक हर तरफ जोरदार पॉलिटिकल एक्शन, सियासी एक्शन देखने को मिल रहा है। देवेंद्र फडणवीस का कहना है कि उद्धव को ना मराठी मानुष का वोट मिला, ना उत्तर भारतीयों का। उद्धव को उनका वोट मिला जिनके लिए उन्होंने हिंदुओं को छोड़ दिया। और उस तरफ मायावती कह रही है कि आगे से वो सोच समझकर ही मुस्लिम कैंडिडेट्स को मौका देंगी। दिल्ली हरियाणा में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच सियासी कुट्टी हो चुकी है, यानी कट्टी बट्टी हो चुकी है। और साथ ही मोदी सरकार में मुस्लिम मंत्री क्यों नहीं है, इसे लेकर जोरदार सियासत में उबाल आया हुआ है। लेकिन इन सब के बीच आरएसएस के दो दिग्गजों ने जो बयान दिए हैं, उस बयान पर भी घमासान और तेज हो गया है। तो आज इन तमाम पॉलिटिकल मुद्दों पर जनता जनार्दन के बीच जनादेश का संदेश क्या है, इसको समझने का प्रयास करेंगे। स्वागत है आपका देश के सबसे बड़े डिबेट शो में आर पार में। और इस चुनाव में आपने आर पार को अभूतपूर्व प्रयास दिया है, उसके लिए भी आपको बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि पूरे चुनाव के दौरान आर पार की ऐतिहासिक बढ़त रही है अपने राइवल्स के ऊपर। इसके लिए भी आपको शुभकामनाएं। शुरुआत करते हैं आर पार के आज के एडिशन की।
2024 के जनादेश से लगातार नए नए संदेश का सिलसिला जारी है। बीएसपी कह रही है कि आगे अब सोच समझकर ही मुस्लिम कैंडिडेट्स को मौका देगी। बीजेपी के नेता कह रहे हैं कि वोट जिहाद ने पार्टी को तगड़ी चोट पहुंचाई है।
हम वोट जिहाद के सामने हार गए।
आम मुंबईकरांनी आणि मराठी माणसांनी त्यांना मतदान केलेलं नाही. त्यांना नेमकं कुठनं मतदान मिळालेलं आहे, ज्यांच्या खातर त्यांनी हिंदू बांधवांनो, भगिनींनो आणि मातांनो म्हणणं सोडलं होतं.
और इसी बीच एक संदेश आरएसएस की तरफ से भी आया है।
काम करे, लेकिन मैंने किया ये अहंकार न पाले, तो हम इस देश की सच्ची सेवा कर रहे हैं, ऐसा होगा।
जिस पार्टी ने भक्ति की, अहंकार आया, उसको 241 पर रोक दिया, पर सबसे बड़ी बना दी। जिनके अंदर राम की अनास्था थी, अश्रद्धा थी, और उनको सबको मिलकर 234 पर रोक दिया।
और राम मंदिर का निर्माण कराया। इतनी बड़े कार्य करने वाली भाजपा को और वो असफल कहते हैं, अभिमानी कहते हैं, उनके स्वयं समझदारी नहीं है।
हम लोगों ने राम के नाम को कभी राजनीतिक विषय से नहीं जोड़ा है।
कहीं गठबंधन में टूट है, कहीं अपने ही दल के भीतर फूट है। केजरीवाल की पार्टी कह रही है कि दिल्ली में हम कांग्रेस से दूर हैं, तो कांग्रेस कह रही है कि हरियाणा में हमें आपकी कोई जरूरत नहीं।
आम आदमी के साथ गठजोड़ राष्ट्रीय स्तर पे है, प्रदेश के स्तर पे नहीं।
तो आज जनादेश के बाद लगातार सामने आ रहे नए नए संदेश पर जनता के बीच होगी सबसे बड़ी बहस।
तो जनता जनार्दन के बीच होगी आर पार में आज सबसे बड़ी बहस। आज के दिन में बहस के बड़े मुद्दे क्या है? 400 पार वाला नारा भारतीय जनता पार्टी का अति आत्मविश्वास था जिसने नुकसान पहुंचाया, ऐसा उनके घटक दल भी मान रहे हैं। नतीजों से साबित हुआ कि क्यों मुसलमानों का सियासी इस्तेमाल वोट बैंक की तरह होता है, ये नतीजे एस्टैब्लिश करते हैं। और तीसरा बहस का अहम मुद्दा, 2024 के जनादेश के मायने क्या है, नतीजों में किसके लिए क्या संदेश है, क्या सीख है, उसकी भी हम बानगी देखेंगे। एक बार फिर अभिनंदन है जनता जनार्दन का, मेरे युवा मित्रों का। मेरे साथ इस मंच पे हैं doctor Sudhanshu Trivedi, member of parliament Bharatiya Janata party के और बीजेपी के लोकप्रिय प्रवक्ता। जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करिए। राजकुमार भाटी हैं, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता नेता, जोरदार तालियों से उनका अभिनंदन है। इनकी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में अच्छा प्रदर्शन किया है। मेरे साथ विवेक श्रीवास्तव हैं, लेफ्ट के नेता हैं, इनका अभिनंदन है। मेरे साथ सत्यप्रकाश मिश्रा हैं, जेडीयू के नेता, इनकी पार्टी ने बिहार में बहुत बेहतरीन प्रदर्शन किया है। आप तमाम लोगों का अभिनंदन है। तो सुधांशु जी, अब की बार 400 पार, अब की बार बहुमत वाली सरकार, लेकिन अब की बार जोड़ तोड़ वाली सरकार, अब की बार गुंजाइश वाली सरकार, अब की बार सबकी बात करनी पड़ेगी।
देखिए, हमारी सरकार तीसरी बार भारत के इतिहास में ये पहला मौका है जवाहरलाल नेहरू के बाद जब किसी प्रधानमंत्री को तीसरी बार स्पष्ट बहुमत मिला हो। महत्वपूर्ण बात यह है कि वो दौर था जब डेमोक्रेसी नेसेंट स्टेट में थी।
यस, I agree.
मतलब उस समय तो कोई किसी से पूछे सन बावन में कोई पॉलिटिकल पार्टी थी अपोजिशन में, 52 में सारे देश में कांग्रेसी कांग्रेस थी, 57 में पहली बार केरल में कम्युनिस्टों गवर्नमेंट बनी थी। तो बासठ से बावन से बासठ की स्थिति अलग थी। आज जब इतना वाइब्रेंट, मैच्योर, परिपक्व लोकतंत्र है, उसमें तीसरी बार लगातार मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी कहने के लिए जो क्षमता चाहिए वो जनता के आशीर्वाद से प्राप्त हुई है। पहला संदेश। दूसरा संदेश क्या है? दूसरा संदेश यह है कि उन राज्यों में जहां माना जाता था, उन क्षेत्रों में जहां भाजपा नहीं है, अरुणाचल प्रदेश में हमारी अपने दम पे स्पष्ट बहुमत की सरकार आई है, उड़ीसा में हमारी अपने दम पे सरकार आई है। आज समझिए, आसाम, त्रिपुरा, अरुणाचल में हमारी अपने दम पे सरकार है, उड़ीसा में अपने दम पे सरकार है, बंगाल में हम मुख्य विपक्षी दल हैं। और जो हमारे विरोधी कहते थे दक्षिण भारत से जाकर लड़ेंगे, आज दक्षिण में देखिए आठ सीटें तेलंगाना में कांग्रेस की और आठ हमारी, हमारा परसेंटेज ऑफ वोट 35 परसेंट। कर्नाटक में हमारी सीटें उनसे कहीं ज्यादा, हमारी 19 उनकी सात, हमारा परसेंटेज ऑफ वोट 46 परसेंट। केरल में हमें सीट एक मिली है, वोट 17 परसेंट।
लेकिन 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 क्या मे, मे, मेरा काउंटर सवाल आपसे जे जी।
सुनिए, मैं जो पूरी बात कहना चाह रहा हूं, आज इस चुनाव का पहला निष्कर्ष कि भारतीय जनता पार्टी अब वास्तविक अर्थों में एकमेव राष्ट्रीय दल हो गया है, जो उत्तर से दक्षिण तक सब जगह, तमिलनाडु में भी हमें साढ़े ग्यारह परसेंट वोट मिला है। दूसरा निहितार्थ, कांग्रेस का जो राइज हुआ है, कांग्रेस की जो स्थिति इंप्रूव हुई है, ये बहुत खतरे की घंटी लेके आई है उनके लिए जो बहुत उसकी घंटी बजा रहे थे इंडिया गठबंधन वालों के लिए।
सबसे ज़्यादा तो आप ही घंटी बजा रहे थे कांग्रेस पार्टी की।
अरे मेरी बात तो सुनिए महोदय, सबसे पहले सबसे पहले कर्नाटक में कांग्रेस आई है तो जेडीएस का वोट खा, सुनिए
गलत कह रहा हूँ मैं? तो मतलब खतरे की कांग्रेस कांग्रेस का बढ़ना कहीं आपके लिए खतरे की घंटी तो नहीं है या आपका अति आत्मविश्वास था?
ना ना ना, हमारे लिए नहीं, अभी अभी मैं आपको आंकड़े दूंगा, पिक्चर एकदम साफ हो जाएगी।
बिल्कुल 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 आप दीजिएगा।
राहुल गांधी के शब्दों में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
जी जी।
अब देखिए, कर्नाटक में वो आगे बढ़े जेडीएस के वोट के कीमत पे, तेलंगाना में आगे आए बीआरएस के वोट के आधार के ऊपर। अब अगला खतरा है डीएमके के ऊपर। अब आइए उत्तर प्रदेश। तो मैं सिंपल बताना चाहता हूं, आज इनको जितनी भी खुशी हो रही हो, मगर एक बात समझिए कि जिस कारण से दोनों लोग एक हुए थे ना मुस्लिम वोट के लिए, अब वही एक दूसरे के पेशानी पर बल आ रहे हैं। उनको लगने लगा मेरा पुराना आशिक जाग गया, अगर पुराना इश्क जाग गया तो नए वाले आशिक की हकीकत फसाना ना बन जाए, इसलिए।
जी।
और ये मैं फैक्ट से बोल रहा हूं, अखिलेश जी कितने से जीते?
ठीक ठीक है, अब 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 अब
एक लाख सत्तर हजार से। सुनिए, कहां? अपने गढ़ में, अपने क्षेत्र में, कन्नौज में। और आप समझिए, और राहुल गांधी, राहुल गांधी जी जीते तीन लाख नब्बे हजार से। इसका मतलब समझिए कि सपा का वोट तो कांग्रेस में ट्रांसफर हो गया, कांग्रेस का वोट नहीं ट्रांसफर हो पाया, वरना इस जीत के मायने।
ये सपा वालों को पुरानी आदत है।
और आज कांग्रेस, एक लाइन सर, एक लाइन, एक लाइन पूरी, एक लाइन पूरी कह दूं, कांग्रेस ने आज घोषणा कर दी है कल कि अब वो विधानसभा चुनावों के लिए 403 के 403 विधानसभाओं में यूपी में अब, अब अपनी यात्रा निकालेगी।
इन्होंने बीएसपी के साथ देखे, ये नहीं, मैं एक सेकंड, एक सेकंड, जी जी जी। यात्रा निकालेगी।
अब ये 403 की इनके दिल पे कितना महीन घाव करेंगे, अब ये समझने वाली बात है।
जी, ठीक है
जब जब बड़े दलों ने छोटे दलों की पालकी ढोई है, तब तक खामियाजा उन्हीं को होना पड़ा है।
ठीक है।
और इंडी गठबंधन टूट गया। जस्ट बाद आम आदमी पार्टी का ने साफ कह दिया कि हमारा गठबंधन दिल्ली में खत्म।
ये बगल में भी एक छोटा दल ही है आपके, लेकिन लेकिन राजकुमार भाटी, ये जनादेश का संदेश क्या है आपकी राय में? सबसे पहले तो आप उत्तर प्रदेश में एक अच्छा प्रदर्शन करा और भारतीय जनता पार्टी को बहुमत से, मैंने जिस दिन चुनाव के नतीजे आ रहे थे उस दिन भी बोला था, आज भी बोलता हूं बहुत साफ गोई से, किसी ने नहीं रोका बीजेपी को उसकी मेजॉरिटी के साथ। सिर्फ समाजवादी पार्टी ने उत्तर प्रदेश में अगर बीजेपी को डेंट नहीं किया होता तो इस बार भी बीजेपी 275 थी, यानी आपका वोट जिहाद का खेल तो चला है, आंकड़े यही बताते हैं।
नहीं, जनादेश का संदेश तो बिल्कुल साफ साफ है, लेकिन महोदय ग्रहण नहीं कर रहे हैं। मुझे वो कहा, कहावत याद आती है कि रस्सी जल गई लेकिन ऐठन नहीं गई। मतलब चुनाव में 2024 के लोकसभा चुनाव में भारत के नागरिकों ने साफ साफ संकेत दे दिया है कि केवल सांप्रदायिकता की राजनीति नहीं चलेगी, केवल जातिवाद की राजनीति नहीं चलेगी, केवल जुमलेबाजी नहीं चलेगी। काम करना पड़ेगा, बच्चों के रोजगार की तरफ ध्यान देना पड़ेगा, शिक्षा की तरफ ध्यान देना पड़ेगा, स्वास्थ्य की तरफ ध्यान देना पड़ेगा, अग्निवीर हटानी पड़ेगी। अग्नि चार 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 साल की ठेके पे नौकरी फौज में नहीं चलेगी। लेकिन सुधांशु जी आज भी अपने वक्तव्य में वही हिंदू मुस्लिम समीकरण बैठा रहे हैं, उसका वोट उधर चला गया, उसका वोट उधर चला गया। अरे साहब, हमारी छोड़िए, अपनी चिंता करिए। हम तो जो हैं अपने दम पर हैं। हम तो हम किसी की समाजवादी पार्टी किसी की कृपा पर राजनीति नहीं करती है, समाजवादी पार्टी अपने दम पर राजनीति करती है। और हमारा तो सिद्धांत है कि गैर परों से उड़ सकते हो हद से हद दीवारों तक, आसमान में वही उड़ेंगे जिनके अपने पर होंगे। तो हमारे तो अपने पर मजबूत हैं। लेकिन इस जनादेश के जो संदेश हैं, बहुत संक्षेप में दो तीन बात बता देता हूं।
जी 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 जी।
एक तो ये संकेत है, हमें बहुत अच्छा लगा, बहुत मन प्रसन्न हुआ जब एनडीए की मीटिंग हुई तो बराबर में राजनाथ सिंह जी बैठे थे, इधर नीतीश कुमार जी बैठे थे, फिर वो गडकरी जी बैठे थे, जेपी नड्डा जी बैठे थे।
पर ये पहले भी बैठते थे ऐसे ही।
ना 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 ना,
मैं पुरानी तस्वीरें
ना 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 ना, ये तो
यहां
दिखा दूँगा।
फ़ोटो देख लीजिए।
से कुर्ता पकड़ के, यहां से कुर्ता पकड़ के फोटो फ्रेम से हटा दिया जाता था ऐसे। सबने देखा, पूरे देश ने देखा है। एक तो जनादेश का संदेश यह है कि अब लोगों का सम्मान करना पड़ेगा।
ठीक है, आपने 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 बोला आपने बोला, मैं एनडीए से ही बानगी करवा लेता हूँ।
दूसरा जनादेश का संदेश ये, बस दो दो बात, केवल दो, केवल दस सेकंड।
हमारे साथ जेडीयू, नहीं नहीं नहीं, इस पर, इस पे, नहीं नहीं, इस पे फैक्ट चेक होना ज़रूरी है। आप बताइए, क्या एनडीए की बैठक में पहले बगल में नीतीश कुमार नहीं बैठते थे, राजनाथ सिंह, जेपी नड्डा, अमित शाह नहीं बैठते थे? आप मुझे बताइए।
अटल बिहारी वाजपेयी जी के जमाने से नीतीश कुमार, जॉर्ज फर्नांडिस सब साथ बैठते थे और एनडीए उन्हीं लोगों ने बनाया था। कभी एक दो बार अगर स्थिति बदली थी उस जमाने में भी नरेंद्र मोदी जी ने आगे बढ़कर हमेशा नीतीश कुमार को अपने साथ लाने की कोशिश की।
बदली थी, बता दी है, बदली थी स्थिति,
आपको आपको वो मंच याद नहीं है जहां नीतीश कुमार जी को बार बार अपने पास ला रहे हैं।
बदली, सच बोल दिया उन्होंने, सच बोल दिया।
आपको वो मंच याद नहीं है जहां वो पकड़ पकड़ कर ला रहे हैं चंद्रबाबू नायडू को, उनके मन में सम्मान था।
यस,
आपको वो इंटरव्यू याद नहीं है जिसमें नीतीश कुमार के बारे में कह रहे हैं कि ये व्यक्ति समाजवादी है, परिवारवादी के खिलाफ है। ठीक है, आपको सैंतीस सीट मिला है, मैं उस चीज पर आऊंगा, जनादेश के संदेश को मैं बताऊंगा।
अमीश जी,
आप जो कह रहे थे एक प्रतिशत वोट घटा है इधर उधर भारतीय जनता पार्टी का भी, और हमारे बिहार में तो जनादेश बहुत स्पष्ट आया, एनडीए ने सबसे अच्छा परफॉर्मेंस किया।
नहीं, मैं वही समझने का प्रयास कर रहा हूँ।
अमिश देवगन जी, वोटों का गणित कभी कभी स्पष्ट जनादेश को यह नहीं बता जाता कि उस नेता के प्रति अविश्वास पैदा हुआ है, उसकी नीतियों के प्रति ऐसा हुआ है। कुछ वोट अलग अलग गुना भाग के कारण उत्तर प्रदेश में पड़े हैं। उस लोकल राजनीति को भारतीय जनता पार्टी को समझने की जरूरत है।
जी जी जी।
बिहार में भी एक ऐसी एक घटना हुई है ये कि जब भी
विवेक, अच्छा विवेक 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 जी, आपके लिए संदेश क्या है? एनी राजा हार गई वायनाड से?
मेरा एनालिसिस ये है कि पहली चीज मैं सुधांशु जी को बधाई देता हूं कि आपने सरकार बनाई, आपकी सरकार आई है, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं, सरकार बनी है इस देश में। लेकिन बधाई सबसे ज्यादा इस देश की जनता को है जिसने बैलेंस्ड फ्रैक्चर्ड मैंडेट दिया, वही नहीं वो सांप्रदायिकता के नाम पे। और जैसे मैंने पिछले डिबेट में कहा था, अयोध्या, चित्रकूट, नासिक और ऐसे मैं चार पांच और जगह आपको बता सकता हूं जो हमारे हिंदू समाज के धार्मिक तीर्थस्थल माने गए हैं, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को रिजेक्ट करके डेवलपमेंट को अपनाया, क्योंकि इनका मॉडल ऑफ डेवलपमेंट जो लेकर के वहां पे गए थे वो लोकल्स को सूट नहीं करा।
लोकल्स को सूट नहीं करा। आपने अपने पॉइंट को, आपने बोला, आपने आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला, आपने बोला जो धार्मिक एजेंडा था वो सूट नहीं करा।
दूसरी बात जी।
मैं एक आंकड़ा, एक लोकसभा है धुले लोकसभा, और उसमें छह विधानसभा है, धुले ग्रामीण, सिंदखेड़ा, मालेगांव आउटर, बलगान, धुले शहर और मालेगांव सेंट्रल।
जी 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 जी
पांचों विधानसभाओं में भारतीय जनता पार्टी लगभग लगभग अपनी सीट को जीत रही थी, लेकिन जैसे ही मालेगांव सेंट्रल आया, जो मुस्लिम बहुल इलाका है, कांग्रेस को वोट पड़े लगभग दो लाख और बीजेपी को वोट पड़े साढ़े चार हजार। कांग्रेस अंत में चुनाव जीती अड़तीस सौ इकतीस वोटों से। मैं जानना चाह रहा हूं, ये जो पांच विधानसभा के लोग वोट कर रहे थे, ये किस आधार पर वोट कर रहे थे?
जी जी जी
ये विकास के आधार पर वोट नहीं कर रहे थे। और जो मुस्लिम बहुल मालेगांव सेंट्रल था, वहां दो लाख वोट जो पड़े हैं वो धर्म के आधार पर पड़े हैं या विकास के आधार पर पड़े हैं? बताइए।
देखिए बड़ी जी देखिए देखिए जी जी
पूरी जगह भारतीय जनता पार्टी जीतती आ रही है, लेकिन एक ही जगह हारी और इतनी बुरी तरह से हारी कि सारी ऊपर की पांच विधानसभाओं की लीड छिन्न भिन्न हो जाती है। ये धुले लोकसभा क्षेत्र का इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे डेटा अवेलेबल है, कोई भी इसको चेक कर सकता है।
बिल्कुल ठीक जी बहुत अच्छी बात हाँ
और एक नहीं, मैं आपको ऐसी पांच कॉन्स्टिट्यूएंसीज और बता सकता हूं जहां यही हाल हुआ है।
ठीक है।
मैं आपको दिल्ली, दिल्ली में बाबरपुर का इलाका बता सकता हूं जहां बीजेपी को वोट कितने पड़े हैं और अलायंस को वोट कितने पड़े हैं।
क्या हम्म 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 हम्म
तो मुझे एक बात बताइए कि जो मुस्लिम बहुल इलाका है वहां धर्म के आधार पर वोटिंग हुई या विकास के आधार पर वोटिंग हुई?
हम्म और हिंदू बाहुल्य क्षेत्रों में जब आप जाकर के हिंदुत्व का कार्ड लेकर के घूमते हैं, भगवाधारी संतों को घुमाते हैं, राम नाम के नाम पे आपने तो प्राण प्रतिष्ठा ही पहले कर ली, प्रीपोन शंकराचार्य को उठा करके नदी में फेंक दिया, बोला साहब अरे बिल्कुल सही
नहीं, जानना चाह रहा हूं मैं आपसे, किसने फेंका? ये नहीं बोलेंगे आप, शंकराचार्य को
अरे ये क्या मतलब है?
बोलूंगा मैं, बिल्कुल बोलूंगा मैं, मैं कोट कर देता हूं ना, मैं कोट
फिर आंट शंट बोलने लगते हैं। भाई नदी में फेंक दिया है
नहीं, शंकराचार्य को उठा
कर देता
वर्ड क्या है?
के
हूं ना।
नदी में फेंक
नदी में फेंक दिया।
नहीं नहीं, अब आप अब आप अब आप अब आप इंटरप्ट मत करिए, अब आप इंटरप्ट कर रहे हैं सर, फिर मैं इंटरप्ट करूंगा,
दिया वर्ड, ये इसको विड्रॉ करिए। नदी में नदी में फेंक दिया वर्ड विड्रॉ करिए। नदी नदी में
विड्रॉ करिए बात, ये नहीं विड्रॉ करिए।
मैं बता देता हूं। नहीं मैं I
नहीं, नदी में फेंक दिया वर्ड
शंकराचार्य जी को नदी में फेंक दिया,
will I will not withdraw and I will clarify it.
आपत्तिजनक है। किसने नदी में?
कब फेंका नदी में?
सुन लीजिए, शंकराचार्य पुरी के शंकराचार्य, सुनिए अब आप, नो शाउटिंग, उनके मैं उनके स्टेटमेंट बता देता हूं आपको।
शंकराचार्य को मैं आपको बताता हूं, जयेंद्र सरस्वती को, जयेंद्र सरस्वती को जेल में डालने का काम किया था, उन्हें जेल में फेंका था आप लोगों ने।
यह सिंबोलिज्म में मैंने बोला था नदी में फेंका, फिजिकली नहीं होता। जब पुरी के शंकराचार्य कहते हैं कि मैं क्या करूंगा अयोध्या में जाकर के, जब नरेंद्र मोदी प्राण प्रतिष्ठा करेंगे तो शंकराचार्य क्या ताली बजाएगा?
तो ये नदी में फेंकना होता है।
ठीक ठीक ठीक, आपने अब आपने अपनी बात को रखा, अब आपने अपनी बात सुधांशु त्रिवेदी, अब अब इत्मीनान इत्मीनान से ज़्यादा, ओके, आपने बोला कि ये नदी में फेंकना है, ये नदी में फेंकना है, जी जी, और और ठीक ठीक है ठीक है, ओके ओके, मैं मैं जवाब, ओके, सुधांशु त्रिवेदी
जब उन्होंने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा की तारीख गलत है तो ये नदी में फेंकना होता है। They have they have overruled the Shankaracharyas और यहाँ तक कहा, यहाँ तक कहा कि ये मंदिर रामदासियों का है, इसका शंकराचार्य से क्या लेना देना, ये नदी में फेंकना ही होता है सर, सिंबॉलिकली वही होता है।
वैसे आज तक किसी मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में शंकराचार्य आते हैं क्या?
सुधांशु त्रिवेदी,
शंकराचार्य का स्टेटस सबसे ऊंचा माना गया है। वो मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा में चुनौती से कहता हूं, कोई एक मंदिर बताइए इसकी प्राण प्रतिष्ठा में आज तक शंकराचार्य गए हो। और लेफ्ट के लोग जो कहते हैं धर्म एक अफीम है, वो लोग आके आज धार्मिक प्रवचन देना शुरू करते हैं। यह है बदले वक्त का निजाम। और मैं बताना चाहता हूं, जो इन्होंने कहा रस्सी जल गई बल नहीं गया, ये 232 सीटें जो इंडी गठबंधन की काउंट की जा रही है, इसमें 75 तो एक दूसरे से लड़के आए हैं, 20 केरल की, 42 बंगाल की और 13 पंजाब की।
पंजाब की,
75 पे एक दूसरे से लड़के 60 सीटें जीत के आए हैं। छोड़िए, हमारे बारे में कह रहे तब ऐसा होता था इनका, तो अब ऐसा हो रहा है, एक दूसरे के खिलाफ लड़के आए हैं और ज्ञान दे रहे हैं। और सुनिए, इंडी पूरी बात कर लूं सर, पूरी बात कर लूं।
अब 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 उनकी बारी है,
इंडी गठबंधन में रहते हुए मध्य प्रदेश के चुनाव में अखिलेश जी का वो वीडियो याद करिए, उन्होंने कहा कांग्रेस बहुत चालू पार्टी है और कांग्रेस वालों ने कहा बहुत चिरकुट पार्टी है, ये तो हमारे गठबंधन से अलग नहीं, रहते हुए एक दूसरे को बोला था।
लेकिन सुधांशु, जी जी जी
एक लाइन, एक लाइन पूरी बात। मगर एक मजेदार बात यहां बच्चे बैठे तो मुझे याद आता है, देखिए निन्यानबे सीटें प्राप्त करके इनके चेहरे की चमक देखिए, आवाज की खनक देखिए, लहजे में धमक देखिए, और 240 पाके हमारे चेहरे पे वो खुशी नहीं है। जानते क्यों? एक बच्चा होता है टॉपर, जिसको डिस्टिंक्शन मार्क्स मिलने थे, अगर डिस्टिंक्शन नहीं मिला तो उसके चेहरे पे मायूसी होती है और एक धड़ाधड़ धड़ाधड़ फेल हो रहा है, और ग्रेस मार्क्स से पास हो गया तो उसकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता है।
जी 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 जी, एक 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 पॉइंट और, लेकिन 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 सुधांशु, आज आज एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप अयोध्या हार गए, एक नैरेटिव चलाया जा रहा है कि पीडीए के आगे हिंदुत्व की हार हो गई है, अयोध्या हारे हैं आप लोग, भारतीय जनता पार्टी अयोध्या हारी है,
इस चुनाव का वो, वो संदेश है। और इसलिए एक लाइन, एक लाइन सर, एक लाइन कह दूं, एक लाइन, एक लाइन पूरी कर देखिए, निश्चित रूप से अयोध्या की पराजय हर व्यक्ति के, हर भारतीय और हर हिंदू के दिल में शूल की तरह चुभने वाली है, परंतु उससे भी बहुत सारी चीजें सीखने को मिलती हैं। जिस आधार पर कहा जा रहा, मैं विनम्रता से पूछना चाहता हूं, जिन लोगों ने कहा इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म, हिंदू धर्म का समूल नाश, वो भी जीत गए। आप कल्पना कर सकते हैं मक्का में कोई जाके कहे कि इस्लाम का नाश होना चाहिए और वो पार्टी चुनाव जीत जाए, वेटिकन में कोई कहे क्रिश्चियनिटी का नाश होना चाहिए, वो चुनाव जीत जाए। तो हमारे लिए भी बहुत सारे टेक अवे हैं जो सोचने का भी बात है।
क्या टेक अवे है? चलिए पहले दो टेक अवे क्या है, दो टेक अवे क्या है, फिर राजकुमार भाटी।
हाँ, बता रहा हूं, बता रहा हूं, बता रहा हूं। सोचने का टेक अवे यह है कि एक समुदाय को ये सारे सेकुलर दल कहां तक जोड़ के रखते हैं, वो हमास और फिलिस्तीन के लिए भी लड़ता है। जो कहता all eyes on Rafah, Rafah का नाम नहीं पता होगा किसी को कहां पे रफा है और क्या रफा का लेना देना है। मगर दूसरे में, क्योंकि बात सही है, ये कहते हैं हम हिंदू मुसलमान की बात करते हैं, हाँ हम हिंदू और मुसलमान दोनों की बात करते हैं, ये सिर्फ मुसलमान की बात करते हैं और हिंदू में जात बिरादरी की बात करते हैं। तो इसलिए हमें यह ध्यान रखना होगा कि राष्ट्र को है लोग भूले, स्वार्थ है युग मंत्र सारा, वर्ग जाति विभेद की अब बह रही है कलुष धारा।
जी जी
इस अमा के तिमिर को अब अरुणिमा क्या मान ले हम, हो गए हैं स्वप्न सब साकार कैसे मान ले हम, टल गया सर से व्यथा का भार कैसे मान ले हम। कोई बात नहीं, आगे हम और संघर्ष करेंगे और चिंता मत करिए। ये निन्यानवे जानते कितने पहुंचे, तीन बार मिलाकर इनको उतना सीट नहीं मिली जितनी कि मोदी जी को मिली।
अब 120 तो आप ही ले गए कांग्रेस।
एक और टेक अवे, लेफ्ट वाले हम बचपन से सुनते थे, लेफ्ट
जी।
नहीं, लेफ़्ट को बताइए।
कहता है, एक मिनट अब पूरी बात कर लो
सर
विवेक, विवेक जी अपनी बारी में,
सर, पूरी बात कर
240 में से कांग्रेस के कितने
अपनी बारी में।
लो, पूरी बात कर लूं, आप बोल रहे थे।
कैंडिडेट हैं?
देखिए हम एक बात बताएं, हम बचपन से सुनते थे कि लेफ्ट ये कहता है कि दुनिया भारत समाज में दो ही वर्ग होते हैं, गरीब और अमीर, प्रोलिटेरिएट और बुर्जुआ।
आपके तो दस ही हैं, बढ़ेंगे तो है नहीं। जी।
मगर आज लेफ्ट कहता है जात, बिरादरी और जो समाज के सबसे बुर्जुआ लोग हैं, सबसे पैसे वाले धनाढ्य नेता हैं, उनके साथ ये खड़े हुए थे।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं,
ये सोच में बदलाव आया
बिल्कुल गलत कह रहे हैं।
ये,
और लेफ्ट अब
Caste struggle is class
ये अपनी, अपनी
अपने अपने टर्न पे,
struggle.
टर्न में, अपनी टर्न में विवेक जी, अपनी टर्न में आपको निवेदन
एक मिनट, अपने अपने टर्न पे सर, अपने अपने टर्न पे। और लेफ्ट कहता था
पर आप
शुरुआत में किया था मैंने।
धर्म एक अफीम है, लेफ्ट वाले कहते थे वो ईश्वर के नाम की शपथ नहीं लेते, मगर बंगाल में फुरफुरा शरीफ के गद्दी नशी पीरजादा अब्बास सिद्दीकी की पार्टी के आगे सिजदा करके गठबंधन करते हैं।
उनको ज़्यादा समय दे रहे हैं।
यानी सोच में कितना बदलाव आया ये सबको
ओके, राजकुमार भाटी, राजकुमार
I have to
सोचने की
भाटी की बारी है, राजकुमार भाटी की बारी है, राजकुमार भाटी के बाद
justify this now. नहीं नहीं नहीं, ये लेफ़्ट पे अटैक है, ये लेफ़्ट पे अटैक है,
एक मिनट में बोल
सत्यप्रकाश मिश्रा की बारी
आप
फिर आप आना।
है।
मेरे को जस्टिफाई करने दीजिए।
सर, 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 सीटों के अनुपात में तो बात कर लें कम से कम।
विवेक जी, विवेक जी,
राजकुमार भाटी जी, एक देखिए, ये बात तो सच है कि पीडीए का फॉर्मूला आपका चल गया और पीडीए में जो आपने खेल करा उसके सामने हिंदुत्व हार गया।
मेरे सुधांशु त्रिवेदी जी ने बहुत ही आपत्तिजनक वाक्य बोला है, बहुत ही अत्यंत आपत्तिजनक है, मैं उसकी घोर निंदा करता हूं।
कैसे? जी जी,
इन्होंने कहा कि अयोध्या में बीजेपी की हार हिंदू धर्म के लिए शर्मनाक है। तो मतलब हिंदू धर्म का, हिंदू धर्म का महत्व इस बात से आंका जाएगा कि बीजेपी जीतती है या हारती है।
नहीं, मैंने कहा हिंदू के दिल में चुभने वाली है।
हिंदू धर्म इतना छोटा हो गया, हिंदू धर्म को इतना रसातल में आपने पहुंचा दिया।
मैंने एक्सप्लेन किया है, जिन्होंने कहा इरेडिकेशन ऑफ सनातन
हिंदू
आप अपनी अपनी
धर्म वो
धर्म,
टर्न में
जीते, मैंने एक्सप्लेन किया है हिंदू धर्म
हिंदू धर्म हमारे आचार
सुधांशु जी, मैं आपको मौका दूँगा, सुधांशु जी
का समूल नाश।
कृपया बीच में ना चिल्लाए, मैं एक शब्द नहीं
अपनी टर्न में मौका दूँगा।
ठीक ठीक ठीक, कोई बात नहीं,
बोला। हिंदू धर्म हमारे
ओके, आप एक मिनट अपनी बात को रखिए, फिर मैं आपको मौका
जो मैंने बोला गलत कोट कर रहे हैं आप।
आचार व्यवहार से, हिंदू धर्म हमारे आचार व्यवहार से, हमारे चरित्र से, हमारे कर्म से, हमारी भक्ति से नहीं आंका जाएगा, बीजेपी की वोटों से आंका जाएगा। ये बहुत ही घटिया बात है और ये इनकी हार का कारण है। ये इस अहंकार में जो जीते हैं, क्या अवधेश प्रसाद पासी हिंदू नहीं है जो चुनाव जीते हैं? क्या समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव हिंदू नहीं है? क्या आप हिंदू धर्म की नई परिभाषा करना चाहते हैं? क्या हम सारे हिंदू शास्त्रों को फेंक दें और बीजेपी का घोषणा पत्र पढ़े? जो बीजेपी कहेगी वो हिंदुत्व है। पहली बात। दूसरी बात, ये जो कह रहे हैं ये केवल अयोध्या नहीं आ रहे हैं, ये केवल अयोध्या नहीं आ रहे हैं, इन्हें समीक्षा करनी चाहिए। ये अयोध्या के साथ चित्रकूट भी आ रहे हैं, जहां रामचंद्र जी ने वनवास के समय पे आ, समय व्यतीत किया था।
चित्रकूट आ रहे हैं।
ये, ये सीतापुर भी आ रहे हैं, जो माता सीता से संबंध है जिसका। ये बस्ती भी आ रहे हैं, जहां राम के गुरु वशिष्ठ जी की भूमि है जो। ये, ये सुल्तानपुर भी आ रहे हैं, जहां राम से जुड़ा हुआ पवित्र स्थान है। ये प्रयागराज भी आ रहे हैं, जहां वनवास के दौरान भगवान श्री राम का पड़ाव था।
ये ये जो है रामटेक भी हारे हैं, जहां राम की विश्राम स्थली रही। ये जो है नासिक भी हारे हैं, जहां लक्ष्मण ने सूपनखा की नाक काटी थी, ये वो नासिक भी हारे हैं।
जीता कौन है इन सब जगहों पे? जीती समाज, जीती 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 समाजवादी पार्टी है और इंडिया अलायंस के कुछ दल जीते हैं।
ये सुनो, रामेश्वर भी हारे हैं, जहां राम ने शिव जी की आराधना की थी, शिव जी की पूजा की थी।
लेकिन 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 ये ये तो भारत, ये तो ये विशेष सेकुलरिज्म तो भारत में ही हो सकता है, जहां पर आपकी पार्टी के नेता थे स्वामी प्रसाद मौर्य, जिन्होंने श्री रामचरितमानस की प्रतियां जलाई थी।
हा?
श्री रामचरितमानस की जिस पार्टी के नेता ने प्रतियां जलाई हो, वो अयोध्या में पार्टी जीती। ये भारत का सेकुलरिज्म है, विराट सेकुलरिज्म है और इस सेकुलरिज्म को सलाम है।
तो इसकी प्रशंसा की जानी चाहिए।
इस सेकुलरिज्म, सर अब मुझे अपनी बात को कंप्लीट कर लीजिए तीस सेकंड।
हाँ
इस भारत के सेकुलरिज्म को सलाम है कि जिस जिस इंडिया अलायंस ने बोला सनातन धर्म को इरेडिकेट करेंगे, वो पार्टी नासिक में भी जीती। आपने बोला ना, वो गठबंधन नासिक में भी जीता। ये भारत का ग्रेट सेकुलरिज्म है जी। सेलिब्रेट सेकुलरिज्म, प्लीज सेकुलरिज्म को इतना सेलिब्रेट करिए कि घर घर में सेकुलरिज्म फैल जाए। मेरा निवेदन है सब लोगों से, आप लोग भी सेकुलरिज्म सब सेलिब्रेट करिए, कौन इंकार करता है भाई। ऑल आइज ऑन राफा पे जाकर तुरंत जाके सब लोग मेरा मैं देख रहे हैं, ऑल आइज ऑन राफा पे इंस्टाग्राम स्टोरी लगा लीजिएगा, ट्विटर पे लिख दीजिएगा, फेसबुक पे लिख दीजिएगा, माता वैष्णो देवी में चालीस भक्तों की बस को भीड़ में नौ लोग को की इस्लामिक आतंकवाद के तहत हत्या कर दी गई, उसके बारे में कोई चिंता करने की किसी को आवश्यकता नहीं है। राफा की चिंता करिए, घर में जो हो रहा है देखा जाएगा बाद में, क्या फर्क पड़ता है। हमारे घर में अगर आग लग जाए तो हमें अपने घर की चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। हमें इराक की चिंता करनी है, हमें ईरान की चिंता करनी है। हमारा यही सेकुलरिज्म है और ये सेकुलरिज्म बहुत अच्छा है और इसी सेकुलरिज्म को इसी तरह सेलिब्रेट करिए। सुधांशु त्रिवेदी,
अमीश जी, एक वाक्य केवल बोल रहा हूं, आतंकवादियों से, पाकिस्तान की सेना से, देश के दुश्मनों से लोहा लेने में इस देश के पिछड़े और दलित हमेशा आगे रहते हैं।
नहीं अब आपने बोले कई वाक्य बोले सर, पूरे देश आगे रहता है, कम से कम सेना के अंदर पिछड़ा दलित मत करिए।
आप इसमें हिंदुत्व को मत आंकिए, देशभक्ति को मत आंकिए। आप आप ये पिछड़े दलितों से नफरत करते हैं, इसलिए आज अयोध्या की जीत को लेकर गाली दे रहे हैं।
नहीं, आई ऑब्जेक्ट it, सेना में पिछड़ा दलित नहीं होता, सेना सैनिक सैनिक होता है। कमाल कर रहे हैं आप लोग, अपनी सियासत के लिए सेना को बांटेंगे, सेना में पिछड़ा दलित कर रहे हैं आप, कभी नहीं सेना में आका गया।
नहीं, यहाँ पर, यहाँ अमित देवगन जी, अमित देवगन जी बड़ी बारीकी, बहुत बहुत
अच्छा, ये राजनीति में कर सकते हैं, इन्हें छूट है।
राजनीति में करिए, आप भी करते हैं, वो भी करे।
ये अवधेश प्रसाद को गाली दे सकते हैं,
पीडीए क्या है? ये
बहुत बारीकी
ये
पीडीए क्या है?
है, बहुत बारीक।
अवधेश प्रसाद की मरने की कामना कर सकते हैं, ये क्योंकि अवधेश प्रसाद दलित समुदाय से आते हैं, ये उनकी जीत पे नाराज हो सकते हैं, ये
अच्छा अच्छा रुकिए तो, रुकिए।
ओके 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 ओके,
गाली बक सकते हैं।
बहुत सिलसिलेवार ढंग से उन्होंने गिनाया कि अयोध्या हारे, चित्रकूट हारे, नासिक हारे, प्रयागराज हारे।
ये कौन सा हिंदुत्व है?
किसके हार पर बोल रहे थे? भारतीय जनता पार्टी की। और सुधांशु जी ने एक टिप्पणी की, उसका भावार्थ अलग है कि वेटिकन में यदि हार जाए कोई क्रिश्चियन तो उसको दुख होगा। ये नहीं कहा जा रहा है वहां ये किसको हरा रहे हैं, किसकी जीत की वकालत कर रहे हैं। आप सारे राम सीता को गिना करके ये बताना चाह रहे हैं कि पूरा का पूरा ये राम और सीता और उनके मानने वालों की हार है, ये बता रहे हैं ना, यही तो बता रहे थे आप।
ऐसा कोई नहीं बता रहा है।
इस राजनीति के खिलाफ है। समाजवाद की किस धारा में यह लिखा है कि राम को नकार दो? क्या लोहिया ने कहा था?
पर ये तो पहले भी कहते थे, मिले मुलायम काशी राम हवा में उड़ गए जय श्री राम।
नहीं नहीं, क्या लोहिया ने कहा था? अवधेश, मैं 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 आना चाहता हूं, अवधेश पासी जीते हैं, बहुत बहुत हार्दिक शुभकामना उनको, अयोध्या की जीत उनको मुबारक हो, उसकी वहां सेवा करें। हम बिल्कुल ये नहीं कहना चाहते कि वो हिंदुत्व की हार है या किसी परिभाषा की हार है, लेकिन आप तो उसी बिंदु में समेट रहे हैं भाटी जी कि राम यहां प्रयागराज में थे, राम यहां नासिक में थे, राम यहां चित्रकूट में थे, मतलब आप तो बता गए ना कि राम के कारण हार हो गई।
ठीक है, ओके ओके, मैं आपको मौका दे रहा हूं तीस सेकंड।
यह तरीका ठीक नहीं था
राजकुमार
हम हम ये
समाजवादी पार्टी का कहने का।
राजकुमार भाटी, राजकुमार भाटी, सैंतीस सीटें आई आपकी, आपको उसकी बहुत बधाई। बीजेपी ने आपको सार्वजनिक मंच पे बधाई दी, मेरे कार्यक्रम में भी बधाई दी, लेकिन नरेंद्र मोदी तीसरी बार देश के प्रधानमंत्री बने, ये ऐतिहासिक है। पंडित नेहरू के बाद कोई दूसरा प्रधानमंत्री है जो तीसरी टर्म पे प्रधानमंत्री आ रहा है। और 240 सीटें बीजेपी की अपने बूते हैं और दो सौ बानवे एनडीए के बूते हैं। तो राहुल जी, प्रियंका जी, अखिलेश जी बधाई क्यों नहीं दे रहे? इतनी नाराजगी? क्योंकि इसी जनता ने तो वोट डाले हैं। जिस जनता ने आपको अयोध्या जितवाई, उसी जनता ने तो नरेंद्र मोदी को बनारस भी जितवा दिया।
अभी सत्यप्रकाश जी ने थोड़ी देर पहले माननीय अटल बिहारी वाजपेयी जी का नाम लिया था। वाजपेयी जी दो टर्म देश के प्रधानमंत्री रहे, उनके कार्यकाल में कभी राजनीतिक कटुता इस कदर नहीं हुई। आप लोकसभा की कार्रवाई अगर देखेंगे तो इतने हंस आपस में मेल जोल के साथ, प्यार मोहब्बत के साथ व्यंग करते थे, हंसते थे। अटल बिहारी वाजपेयी जी विपक्ष के लोगों से मिलते थे।
जॉर्ज फर्नांडिस का बहिष्कार उसी जमाने में हुआ था, वो तो समाजवादी नेता थे, भूल गए।
अगर इस देश में राजनीतिक कटुता पैदा की है तो उसके लिए माननीय जो नरेंद्र मोदी जी जिम्मेदार हैं।
ठीक, अब आपने बात को रख लिया।
वो जिस तरह विपक्ष के नेताओं को गाली देते हैं और उनकी कामना करते हैं कि ये पार्टी खत्म कर दूंगा, उसे खत्म कर दूंगा, जेल भेज दूंगा सबको, उन्होंने राजनीतिक कटुता, देखो बीच में चिल्ला रहे हैं, बीच में चिल्ला रहे हैं।
हैं? अरे मुलायम जी को उन्होंने आगे बढ़कर पद्म विभूषण दिया, आपको इस, इस, इस बात का थोड़ा भी ये नहीं है।
अब आप देखो बीच में कौन चिल्ला रहा है, बीच में कौन चिल्ला रहा है।
मुलायम जी को किसने सम्मान दिया? गूगल करिए, मुलायम जी को नरेंद्र मोदी सरकार ने पद्म विभूषण से सम्मानित किया।
नहीं, ये सही, ये सही बात है, लेकिन
आप कह रहे
अब मैं
लेकिन लेकिन लेकिन
अब मैं
सम्मान नहीं देते,
ओके, अब अब अब
आ, एक उस बात का जवाब और दे दूं।
लंबी बातें हो गई,
इन्होंने कहा कि आप ये सिद्ध करना चाहते हो कि ये हिंदू विरोधी जीत गए। नहीं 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 नहीं, हम ये सिद्ध करना चाहते हैं कि राम के नकली भक्त हैं, राम इनसे कुपित हैं और राम उस दिन से कुपित हैं जिस दिन इन्होंने ये कहा कि राम को हम लाए हैं। राम ने कहा अच्छा मैं तुम्हें लाया हूं या तुम मुझे लाए हो। राम इसलिए नाराज हैं और सीता माता भी नाराज हैं।
इसका जवाब दे दीजिए।
सीता माता रो सीता माता रो रही बीजेपी के काम से, सीता माता रो रही बीजेपी के काम से, सारा चंदा खा गए मेरे पति के नाम से।
तो सीता माता, आप कह रहे हैं सीता माता भी इनसे नाराज है, राम भी इनसे नाराज हैं। ओके जी,
अब इनको जवाब दे दूं। देखिए, पहली बात तो इस ढंग के, देखिए ये कितने महान व्यक्ति हैं कि इन्होंने ये कहा कि हम लोगों ने सिर्फ इसलिए कहा नहीं, आपकी गठबंधन ने कहा हिंदू धर्म का समूल नाश होना चाहिए, इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म कहा।
कभी नहीं कहा।
सुनिए, ये डीएमके ने कहा और आपके इंडी गठबंधन में शामिल थे।
डीएमके का कोई प्रवक्ता नहीं है।
और सुनिए, आपकी पार्टी के लोगों ने रामचरितमानस फाड़ी। सुनिए, सतीश जारकीहोली कर्नाटक का पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जो कार्यकारी अध्यक्ष था, उसने कहा हिंदू शब्द गंदा है। राहुल गांधी ने कहा हिंदू धर्म में जो शक्ति है मुझे उससे लड़ना है। सुनिए, राहुल गांधी की यात्रा में तमिलनाडु में जाकर उन्होंने उस जॉर्ज पुनिया का साथ दिया जिसने कहा कि इस देश की धरती इतनी पवित्र है कि मैं टच ना हो जाऊं, इसलिए मैं जूता पहनता हूं, शर्म आनी चाहिए। इसके बाद हमने जाके कहा है, ऐसा नहीं कि केवल एक आपने कहा हिंदू धर्म की बात। और सोचिए कितने बड़े भक्त हैं कि पढ़ना पड़ रहा है कि अयोध्या में यह था, प्रयाग में यह था, चित्रकूट में यह था, नासिक में यह था। यह दर्शाते हैं जो आके हमें ज्ञान दे रहे हैं। और सुनिए, दूसरी बात इन्होंने कहा पीडीए की बात, तो मैं कहता हूं अवधेश पासी जी ने जीता है और अयोध्या की जीत इनके लिए बहुत बड़ी जीत है और हमारे लिए निश्चित रूप से बहुत खटकने वाली जीत है। तो बताइए, अवधेश पासी बनेंगे लोकसभा में नेता? संसदीय दल नहीं बनेंगे, संसदीय दल परिवार का रहेगा।
मैं ताली बजाऊँगा। नहीं बनाएँगे।
अखिलेश यादव, सुनिए, अखिलेश यादव वहां से छोड़ के आए हैं क्योंकि जब छोटी वाली नेता विपक्ष की पद थी विधानसभा में, अब बड़ी वाली मिल गई तो परिवार के पास ही बड़ा वाला रहना चाहिए।
बनाइए, मैं ताली माला पहनाऊँगा।
मैं दावे से कहता हूं किसी दलित को नहीं देंगे और सिर्फ अपने को देंगे। और दूसरी बात मैं कहना चाह रहा हूं, इन्होंने कहा ये चुनाव तो इस बार का चुनाव वाकई बहुत अलग प्रकार का था। आपने कभी ऐसा चुनाव नहीं सुना होगा। कोई चुनाव बता दीजिएगा जिसमें विदेश में बैठे हुए किसी धन कुबेर ने कहा हो, जॉर्ज सोरोस ने, कि मैंने एक बिलियन डॉलर रखा है मोदी की सरकार हटाने के लिए।
यस,
मैं चुनौती से कहता हूं, इससे पहले आपने कोई चुनाव नहीं सुना होगा कि कांग्रेस का कोई नेता विदेश के अखबार में आर्टिकल लिखे। डेली स्टार बांग्लादेश का अखबार शशि थरूर आर्टिकल लिखते मोदी हैज टू गो। कोई ऐसा उदाहरण बताइएगा, कोई ऐसा उदाहरण बताइएगा जब पाकिस्तान के मंत्री स्तर के व्यक्ति ने एक नहीं दो दो तीन तीन बयान दिए हों और उसका बयान फवाद चौधरी का क्या था? बीजेपी हारनी चाहिए, मोदी हटना चाहिए, उसके बाद जो मर्जी हो कर लेंगे, इन टोटो वही। इससे पहले कभी बताइएगा, विदेश में छपी खबर की बात नहीं कर रहा हूं, रूस के विदेश मंत्री ने, विदेश मंत्रालय ने ऑफिशियल बयान दिया कि भारत के चुनाव को विदेशी शक्तियों के द्वारा प्रभावित करने का प्रयास किया जा रहा है। और ऐसी जुगलबंदी तो अंदर और बाहर से नजर ही नहीं आई कि जो बात ये कह रहे थे वही बात बाहर कही जा रही थी। इसलिए इस चुनाव को बहुत सहजता से लेना इतना आसान नहीं है। और इसीलिए इसीलिए
नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये जो तीसरी टर्म का मोदी का चुनाव था या भूतपूर्व चुनाव था जिसके अंदर बड़ी सारी फैक्टर्स थे, लेकिन मल्लिकार्जुन खड़गे, लेकिन लेकिन एक सेकेंड, मल्लिकार्जुन खड़गे ने एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी।
ना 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 वो है, मैं स्वीकार कर रहा हूं, मगर मगर सुनिए,
वो बड़ी स्टेटमेंट ये है कि भारतीय जनता पार्टी के पास मैंडेट नहीं है, एनडीए के पास मैंडेट नहीं है। उनका डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये कहना है कि ये सरकार चलेगी नहीं। क्या कहा है मल्लिकार्जुन खड़गे ने, सुन लेते हैं।
एनडीए गवर्नमेंट गलती से बनी हुई है। मोदी जी को एक तो मैंडेट नहीं है और माइनॉरिटी गवर्नमेंट है। ये गवर्नमेंट कभी भी गिर सकती है। अब देखेंगे, हम ये नहीं बोलेंगे कि अच्छा, हम तो ये कहेंगे अच्छा चलने दो, देश के लिए अच्छा होने दो।
अल्पमत में सरकार है, बीजेपी का नंबर 240 है, एनडीए का नंबर दो सौ बानवे है, नरेंद्र मोदी को एनडीए ने नेता चुना है। ये बहुत कम देखने को मिलता है कि सरकार की शपथ के चार दिन बाद ही इस तरह के बयान लगातार आ रहे हो।
अमीश जी, मैं अपना एक वक्तव्य पूरा करना बस मैं एक पूरा करना चाहता हूं।
सुधांशु त्रिवेदी, आपका इस पर रिएक्शन क्या है?
जो इन्होंने कहा कि मोदी जी विपक्ष के नेताओं के साथ करते, तो मैं याद दिलाना चाहता हूं, प्रणब मुखर्जी को भारत रत्न किसने दिया? मोदी जी की सरकार में। पीवी नरसिम्हा राव को भारत रत्न किसने मिला? मोदी जी की सरकार में। एससी जमीर और तरुण गोगोई को पद्म अवार्ड किसके मिला? भारत मोदी जी की सरकार में। प्रकाश सिंह बादल को कब मिला? मोदी जी की सरकार में। कर्पूरी ठाकुर और मुलायम सिंह को मोदी जी की सरकार में। सरदार पटेल की सबसे बड़ी मूर्ति बनाई मोदी जी ने। इन्होंने परिवार के अलावा किसी को नहीं दिया। बताइए, डॉक्टर अंबेडकर को भारत रत्न दिया? नहीं। सरदार पटेल को दिया? नहीं। मगर नेहरू को भी दिया उनकी खुद की सरकार ने। इंदिरा जी को भारत रत्न दिया इंदिरा जी की खुद की सरकार ने। और राजीव गांधी को दिया कांग्रेस की सरकार ने।
ओके, मैं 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 लेकिन सुधांशु त्रिवेदी, मल्लिका मलिक मल्लिकार्जुन खड़गे की जो स्टेटमेंट है इस पर आपका रिएक्शन, आपका भी, और क्योंकि एनडीए का रिएक्शन मस्ट है इसके ऊपर, क्या कहना चाहते हैं?
इससे ज्यादा सम्मान जितना मोदी जी ने किया विपक्षी नेताओं का कोई नहीं कर सकता ईमानदारी।
उन्होंने बोला ये सरकार ये सरकार तो अब चलेगी नहीं और मोदी जी के पास मैंडेट नहीं है, ये गिर जाएगी सरकार।
मैं सिर्फ खड़गे जी के प्रति सहानुभूति व्यक्त करते हुए कहना चाहता हूं कि उनके कांग्रेस अध्यक्ष रहते हुए निन्यानबे सीटें आई हैं, परंतु इंडी गठबंधन वाला कोई रत्ती भर का श्रेय उनको नहीं दे रहा है।
जी,
एक ऐसे व्यक्ति को श्रेय दे रहा है ना जो अध्यक्ष है, ना उपाध्यक्ष है, ना महामन महासचिव है, ना नेता प्रतिपक्ष है, मगर सारा का सारा श्रेय उसी को मिल रहा है।
ये कैसे निर्णय कर सकते हैं?
जैसे आप निर्णय ले रहे हैं
तो इसका मतलब सुनिए
हाँ,
सरकार गिर जाएगी।
सुनिए, एक पूरी बात कर दे, पूरी बात, पूरी बात।
ये निर्णय करेंगे कि खड़गे साहब कौन है,
एक सेकेंड, अच्छा एक सेकेंड, एक
अरे काहे परेशान है? अरे सरकार तो
ये
सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, मैं
छोड़िए, सुनिए
थोड़ी ना डिसाइड करेंगे।
जवाब ले लेता हूं, फिर सत्यप्रकाश मिश्रा, फिर आपसे जवाब लूंगा।
एक लाइन बस, सरकार तो छोड़िए,
आप मुझे समय नहीं दे रहे हैं,
सरकार क्यों गिरेगी?
सुनिए, सरकार छोड़िए, इंडी गठबंधन पहले ही अलग हो गया।
आप मुझे समय नहीं दे रहे हैं अभी। I am not getting time in your show today, I need time.
आम आदमी पार्टी ने बयान दे दिया कि उसका गठबंधन सिर्फ लोकसभा चुनाव तक था, दिल्ली में खत्म।
I come. ये खड़गे जी को क्यों लग रहा है सरकार गिरेगी?
अरे भैया पहले अपना तो देख ले, उनका तो गिरना शुरू हो गया
नहीं, ये कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ना कुनबा जोड़ा,
जी जी जी, ओके,
और वो ख्वाबों ख्यालों में
कुछ नहीं है ये सब
ये
सोच रहे हैं।
इलॉजिकल बातें।
ये मैंडेट नहीं है मोदी जी के पास,
नहीं, पूरा का पूरा मैंडेट है। जिस जिस गठबंधन के पास दो सौ तिरानवे सीट हो उसको अगर खड़गे जी इस तरह बोले तो हंसी ही आती है। देखिए, एनडीए की जो घटक दल हैं वो मजबूती के साथ नरेंद्र मोदी जी को नेता चुना, उनके साथ खड़े हैं, सरकार सरकार में शामिल है, सरकार पांच साल चलेगी भी और आगे भी एनडीए में ही बिल्कुल लॉक किया जाए।
सरकार पांच साल चलेगी, कॉन्फिडेंट है आप? लॉक कर दिया जाए, लॉक किया जाए, ठीक है, ओके। अच्छा, ये आपको मौका, आपने बोला कब मिला है, अब मौका मिलेगा, मिला है तो चौका जरूर मारिएगा।
बिल्कुल मारेंगे।
मेरा मेरा सवाल ये है, ये चौका मारने के चक्कर में कई बार आदमी बोल्ड हो जाता है, तो नहीं नहीं छक्का तो लग ही जाता है, नहीं नहीं छक्का भी मारने का प्रयास करिए।
कई बार छक्का भी लग जाता है, कई बार छक्का भी लग जाता है। जी सुनते जाइए।
एनडीए के पास तो मैंडेट है, मोदी के पास मैंडेट है, क्यों नहीं?
बिल्कुल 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 जी जी मैं, मैं एब्सोल्युटली Absolutely I am coming I will come बिल्कुल मैंडेट मैंडेट नहीं है।
मैंडेट कैसे नहीं है? सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बीजेपी, मोदी उसके नेता, एनडीए के नेता मोदी, एनडीए के पास मेजोरिटी तो मैंडेट कैसे नहीं है? तो और कांग्रेस की लास्ट 240 सीटें कब आई थी, ये भी बता दीजिए।
देखिए, पहली चीज़ इन्होंने कहा कि साहब ऑपोजिशन में से किसी ने बधाई नहीं दी। मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने अभी आपके चैनल पे अभी बोला, हम चाहेंगे सरकार चले और अच्छी तरह चले।
मैंने ये नहीं कहा किसी ने बधाई नहीं दी,
ये बधाई है।
This is good wishes this is good wishes ये बधाई
ये बधाई है इसको बधाई
ये बताइए, आपको लगता है
है।
कि सरकार चलेगी नहीं, ये बधाई है।
सुनिए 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 सुनिए।
ये क्या था? कोई कहना चाहता है जो अभी खड़गे साहब को जिसने सुना?
ऐसी बधाई पे तो दुहाई है।
मैंने बिल्कुल उन्होंने बोला, शुभकामनाएँ दी हैं।
ओके, कोई कहना चाहता है जो खड़गे साहब ने बोला उस पर कोई कुछ कहना चाहता है?
सुधांशु जी नमस्कार। सबसे पहले आपने अपने वक्तव्य के स्टार्टिंग में आपने बोला कि अब जो आपकी सरकार बनी है वो ऐसे टाइम में बनी जब डेमोक्रेसी मजबूत है। तो डेमोक्रेसी अब क्या तब मजबूत होगी जब इलेक्टोरल बॉन्ड्स जैसे स्कैम सरकार सपोर्ट करेगी, या आपकी ही सरकार में जब ज़्यादा वायलेंस हो रहा है।
इस बच्चे से कहना चाहूंगा, भाई आपने कहा इलेक्टोरल बॉन्ड्स गड़बड़ थे, तो हमारी सत्रह राज्यों में सरकार और दो बार केंद्र में सरकार, हमें इलेक्टोरल बॉन्ड मिले छह हजार करोड़ के। ये कांग्रेस को दो हजार करोड़ किसके लिए मिले? नहीं नहीं, एक मिनट, दो हजार वो कहते भी रहेंगे, एक मिनट एक मिनट सुन, मेरी बात सुनिए।
वो लाया कौन था सवाल ये, वो लाया कौन था वो योजना? नहीं नहीं नहीं, ये सवाल नहीं कितने मिले, उसे लेके कौन आया था, उसे लेके कौन आया था?
नहीं नहीं, ये क्या, देखिए आप अब बीच में नहीं बोल रहा था, मैं मैं बीच में नहीं बोल रहा था, मैं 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 बीच में नहीं, जब एक तरफ आप कह रहे हो भ्रष्टाचार है तो मैं लेता भी चला जा रहा हूं, गजब है भाई।
नहीं नहीं, आप गलत गलत वो सवाल कुछ है, जवाब कुछ दे रहे हो।
और सुनिए, तृणमूल कांग्रेस की एक राज्य में सरकार सोलह सौ करोड़ रुपए,
नहीं, ये सवाल ही नहीं है, आप गलत जवाब दे रहे हैं।
ये क्या गलत बात है?
सवाल ये नहीं है कितने पैसे किसको मिले, वो बेईमानी भरी योजना लेके कौन आया, सवाल ये है।
अरे भाई एक तरफ आप कह रहे हैं, और सुनिए एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एक, सर आप बोल रहे थे मैं बीच में डिस्टर्ब नहीं किया, नहीं गलत नहीं, सही जवाब दे रहा हूं।
जो नहीं नहीं नहीं, आप गलत जवाब दे रहे हो।
आप लोग कोर्ट में गए इलेक्टोरल बॉन्ड के खिलाफ, वो लेते भी चले गए।
आप ये बताओ, वो वो गलत योजना थी, बेईमानी भरी योजना थी, वो घोटाले भरी योजना थी और उसे आप लेके आए।
ये कौन सा तर्क होता है कि कोई ये कहे कि चीटिंग हो रही है और मैं नंबर भी लेता जा रहा हूं चीटिंग के साथ।
नो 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 नो,
इसलिए सुनिए, नो नो नो, क्या आप लोग कोर्ट में गए और आपने चिल्ला चिल्ला का इलेक्टोरल बॉन्ड गलत है और मैं लेता भी चला जा रहा हूं, खटाखट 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 दो हजार करोड़ रुपए किस आधार पर मिले और तीन राज्यों में सरकार है।
उसके लिए जिम्मेदार आप हैं।
अगर कैलकुलेशन किया जाए, आप क्या तरीका भाई, मैं बीच में नहीं बोल रहा था।
आप प्रेशर डाल करके ले रहे थे।
नहीं
बिज़नेस हाउसेस को
और दूसरा,
तो नहीं नहीं, अगर
ब्लैकमेल करके ले रहे थे
और
एक सेकंड एक
आप।
सुनिए,
सेकंड एक सेकंड,
ये प्रूफ था कि
हमारे टाइम,
प्रेशर आपने आपने आरोप लगाया प्रेशर डाल के ले रहे थे।
नहीं था सुधांशु जी बताइए। हाँ बिल्कुल।
अच्छा ए, एक सेकंड, ये प्रेशर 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 डाल,
अच्छा सुनिए, हम प्रेशर डाल के ले रहे थे और इनको दो हजार करोड़ न्यौछावर होके मिल रहा था, जो तृणमूल कांग्रेस को सोलह सौ करोड़ न्यौछावर होके मिल रहा था, डीएमके को आठ साढ़े आठ सौ करोड़ न्यौछावर होके मिल रहा था।
बिल्कुल, हमारी नीतियों से खुश होकर मिला था। अरे भाई, हमारे हमारे पे न्यौछावर कर रहे थे तो
गजब के तर्क देते हैं ये लोग।
लेकिन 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 देखिए इनके पास
आपको समस्या क्या है?
सवाल यह है कि इलेक्ट्रल बॉन्ड सिस्टम खराब
इनके पास एक सेकंड, एक सेकंड, एक
आप
था या नहीं था?
सेकंड, अब आप एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, जी जी,
सुनिए, आप सुनिए, अब एक मिनट, एक मिनट, इलेक्टोरल बॉन्ड को भी बता देता हूं। इलेक्टोरल बॉन्ड सिस्टम खराब था, मगर उसमें कोर्ट को यह आदेश था, अधिकार था कि वो चाहे,
तो आप एक खराब योजना लेकर आए, बाकी
नहीं नहीं, पहले ईडी
पूरी बात सुनिए
क्लियर हो गई।
की रेड करवाओ, पहले ईडी की रेड करवाओ, फिर
भाई, पूरी बात सुनिए।
अरे एक सेकंड, एक
बोलो इलेक्ट्रॉनिक
अरे भाई क्या
सेकंड,
बॉन्ड दो,
तरीका, मैं तो किसी के मैं बीच में नहीं
अरे एक
तुम्हें जाने देंगे।
बोला।
सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड,
और सुनिए, दो हज़ार चौदह से पहले क्या चुनाव नहीं होते थे? चुनाव में खर्चे नहीं होते थे? हवाई जहाजों खर्चे कौन लेता था?
अरे भाई, अब अभी की बात करिए ना।
एक चीज का इनका हिसाब ही नहीं है, इधर से आता था उधर चला जाता, वो सिस्टम अच्छा था।
नहीं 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 नहीं, ये गलत है।
इन्हें कैश वाला ही
अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड,
आप मुझे पंद्रह सेकंड
चाहिए, जैसे धीरज साहू के घर पर साढ़े तीन तीन सौ करोड़ मिलते हैं, इन्हें वही सिस्टम चाहिए।
लेकिन मैं आपको बीस सेकंड दे रहा हूं। सुधांशु जी, सुधांशु जी, लेकिन लेकिन एक सेकंड, अच्छा ठीक है, बोले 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 बोले।
और एक मिनट, मैं पूरी बात, इन्होंने इतना लंबा बोला, मुझे जवाब तो देने दीजिए। अब मैं इनको बताना चाहता हूं जो उसने कहा वायलेंस, बेटा आपको पता है जब नेहरू जी प्रधानमंत्री बने तो क्या वायलेंस हुई थी?
पंद्रह से बीस लाख लोग मारे गए थे और डेढ़ से पौने दो करोड़ लोग बेघर बार होकर इधर से उधर आए थे।
Factually incorrect incorrect factually incorrect propaganda ये फैक्चुअली
और ये सुनिए, which is the biggest exodus in the documented history of mankind.
आप क्यों
दुनिया
इनकरेक्ट प्रोपेगेंडा है।
रेगुलर बोल रहे हैं विवेक जी?
क्या तरीका बीच में बोलने का,
आप सोर्स बताइए, आप सोर्स बताइए, आप ही बताइए सोर्स।
विवेक जी, विवेक जी, विवेक जी, आप आप भी आप भी सोच बताइएगा इसके बाद हर चीज का, ठीक है ना?
हाँ,
तैयार रहिएगा उसके लिए फिर।
ये बिल्कुल फैक्चुअली इनकरेक्ट है।
ना ना, आप बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं चाहिए, बोलिए आप।
सोर्स बताता हूं, सुनिए। 41 की संसद में पाकिस्तान में हिंदुओं की आबादी थी 24 परसेंट और 51 की संसद में 1.6, वो कहां चले गए?
ये क्या
जमीन खा गया, आसमान निकल गई। तभी मैं कह रहा हूं डेढ़ करोड़ यहां आए और इसके ऑफिशियल डाटा में चीखे मत, लगातार बोल रहे हैं।
आप लगातार आप अपनी टाइम पे बोले, अपनी टाइम पे बोलिए,
कितने लोग यहां से वहां गए, कितने लोग वहां से यहां आए, ये ऑफिशियल डाटा अवेलेबल है। और सबसे भयानक हिंसा अगर हुई है
ठीक है, ठीक है।
Where is Nehru in this?
तो
Where is Nehru in this?
Nehru was prime minister of India at the time.
Nehru was not responsible for it.
ओह, मतलब प्राइम मिनिस्टर थे but not responsible for, then who was responsible?
It is the RSS which is responsible.
RSS, how come RSS?
Then RSS was responsible.
It is the RSS which is
देखिए, ये कहते हैं आरक्षण की बात, मंडल अगर नहीं लागू किया तो पश्चिम बंगाल ने जहां 30 साल कम्युनिस्टों की सरकार रही, पूछे लागू किया?
Okay okay जी
OBC रिजर्वेशन दिया? नहीं दिया। और मैं कहना चाहता हूं 2014 में जब कांग्रेस की सरकार हटी, पूछिए यूपीए सरकार में कितने ओबीसी मिनिस्टर थे? पूछना चाहता हूं चुनौती के साथ, केवल एक वीरप्पा मोइली।
नहीं, नहीं, मैं बता देता हूं। Amish, let me answer.
और आज भाषण देते हैं। यूपीए में जो एनएसी बनी थी, नेशनल एडवाइजरी काउंसिल, उसमें कितने एससी कितने ओबीसी थे? आज आके भाषण देते। और मैं दूसरी बात कहना चाहता हूं, चलो अब तो चुनाव खत्म हो गया, आपने कहा था ना जैसे चुनाव खत्म हो जाएगा साढ़े आठ हजार देंगे, खटाखट खटाखट खटाखट। हमारी सरकार बनी, मोदी जी ने सबसे पहला साइन किया सत्रहवीं किस्त किसान सम्मान निधि की जो छह हजार देते हैं।
पंद्रह लाख आ गए भाई सबके खाते में, पंद्रह पंद्रह लाख आ गए।
अब सुनिए भाई, मेरी बात सुनिए, अरे अरे मेरी बात सुनिए, अरे मेरी बात सुनिए, मेरी भाई पूरी बात होने दीजिए, सुनिए।
मना कर रहे नहीं आए, पंद्रह लाख नहीं आए, वो मना कर रहे नहीं आए।
मगर आपकी तो सरकारें भी है कई जगह, साढ़े आठ नहीं साढ़े छह हजार ही दीजिए, खटाखट खटाखट खटाखट, अब कहीं नहीं दिख रहा।
इनका झूठ सुनिए, सवाल मत करिए।
जी जी सुधांशु,
और सुनिए, इन्होंने कहा कास्ट सेंसस कराएंगे, तो भाई ये तो कहते थे राहुल जी कि देखो भैया मैंने कह दिया कि बिहार में कराना पड़ेगा, तो इसलिए आरजेडी को कराना पड़ा। अब कराओ हिमाचल में क्यों नहीं करा रहे हो, पंजाब में क्यों नहीं करा रहे हो, तेलंगाना में क्यों नहीं करा रहे हो, और कर्नाटक में किया हुआ रखा क्यों नहीं जारी कर रहे हो?
अमीश जी,
ये
ये तो पॉइंट है। ओके ओके
अमीश जी, अमीश जी,
सब झूठ के ऊपर इन्होंने
ओके ओके, अच्छा
अमीश जी, अमीश जी,
राजनीति की है, अन्यथा इन्हें वो देना चाहिए और वो करके दिखाना चाहिए जो इन्होंने
ठीक है। अब इंटरेस्टिंग, अब अब इंटरेस्टिंग है।
अमीश जी, अमीश
कहा।
चलिए, आप कह रहे हैं इलेक्टोरल बॉन्ड पर भारतीय जनता पार्टी दबाव डाल के पैसा ले रही थी, लेकिन ममता बनर्जी को भी खूब पैसे मिले हैं, कांग्रेस को भी काफी पैसे मिले हैं इलेक्ट्रॉन
जी, अमीश जी, अमीश जी, अमीश जी,
हमें पर गवर्नमेंट 300 करोड़ मिला है, इन्हें पर गवर्नमेंट 700-800 करोड़ मिला है।
बॉन्ड के अंदर। तो और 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 सुनो सुनो सुनो, इंटरेस्टिंग बात है, इनके पास तो आप कहते हैं ईडी है, सीबीआई है, सब है दबाव डालने के लिए, आपके पास तो कुछ भी नहीं है आपके अनुसार, तो आप किस दबाव से पैसे ले रहे थे?
हम पे तो न्यौछावर हो रहा था,
पिछले पंद्रह पिछ,
अच्छा, निछावर हो रहा था। सुधांशु जी की बात को मान रहे हैं।
हम पे तो न्यौछावर हो रहा था प्रेम के कारण।
चलिए मान लिया,
पिछले पंद्रह मिनट से लगातार सुधांशु त्रिवेदी जी बोल रहे हैं, मेरे दो मिनट तो बनते हैं, ठीक है नहीं?
हाँ बिल्कुल बोलिए, आप डेढ़ मिनट बोलिए।
ये गलत, बिल्कुल गलत तथ्य रख के, गलत डायलॉग बोल के लोगों को गुमराह कर रहे हैं। पहली बात तो कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में ये कहा था कि हमारी सरकार बन जाएगी तो साढ़े आठ हजार महीना देंगे। सरकार बनी नहीं, आपकी बनी है। आपके प्रधानमंत्री ने चौदह में कहा था मैं प्रधानमंत्री बनूंगा, काला धन लेके आऊंगा, पंद्रह पंद्रह लाख सबके खाते में आएंगे, आज तक नहीं आए। आप कांग्रेस के उस पर सवाल उठा रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात, जो आप कह रहे हैं तथ्यात्मक तोड़ मरोड़ कर रहे हैं, जातिगत जनगणना, आरक्षण, सत-, सत्यप्रकाश मिश्रा जी ने ऑब्जेक्शन किया जब इन्होंने आरक्षण पर सवाल उठाया। आपके मुख्यमंत्री ने बिहार में जाति जनगणना कराई सत्यप्रकाश जी, आरक्षण का दायरा बढ़ाया, ओबीसी का कोटा बढ़ाया, ये पूरे देश में बढ़ाएंगे, पूरे देश में कराएंगे जाति जनगणना,
जी। जी। जी, अति पिछड़े का इन्होंने समर्थन दिया है वहां,
अरे भाई मैंने तो कहा जनगणना करके दिखाओ ना,
ओबीसी का कोटा बढ़ाएंगे, अगर नहीं बढ़ाएंगे।
इन्होंने समर्थन दिया है।
जहां करिए, हिमाचल में क्यों नहीं हो रही, पंजाब में क्यों नहीं हो रही, तेलंगाना में क्यों नहीं हो रही, तमिलनाडु में क्यों नहीं हो रही,
ठीक है, ठीक है सुधांशु, अब पूरा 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 जवाब।
दूसरी बात देखिए, देखिए, देखिए,
कर्नाटक में क्यों नहीं हो रही है। ये देखिए, ये है कहानी।
आपका क्या मतलब है उधर ये बोलेंगे
देखिए, देखिए, सुनिए।
और सुनिए, सरकार में आप और चलिए।
सुधांशु आप एक सेकंड सुधांशु, तीस सेकंड, तीस सेकंड,
दूसरी बात, खाली एक ही मतभेद नहीं है जाति जनगणना और ओबीसी कोटा। नीतीश कुमार जी जो बिहार के मुख्यमंत्री हैं वो सीएए के विरोधी हैं, अग्निवीर योजना के विरोधी हैं, यूसीसी के विरोधी हैं।
नहीं, इस पर सफाई देनी नहीं,
तीनों योजनाओं को वापस लेने की बात
ठीक
सफाई देनी
चुनाव में करते रहे हैं।
जी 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 जी।
और जो चंद्रबाबू ना, जो ए,
अब
नहीं, नहीं, ये गलत
एक सेकंड,
ए, अमीश जी,
बोल रहे हैं यूसीसी के बारे में एक पॉइंट पर।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, बोलिए।
एक वाक्य और पूरा होने दें। चंद्रबाबू नायडू जो इनके सहयोगी हैं, सबसे प्रमुख सहयोगी हैं।
अच्छा, अवधेश पासी नेता बनेंगे कि नहीं?
आरएसएस, आरएसएस ने जो इंद्रेश कुमार ने बोला है उससे अपने आप को डिस्टेंस कर लिया है। उनका कहना है कि उनके विचार में यह सही नहीं है। मैं आपसे सुधांशु जी जी अब अब एक बड़ा सवाल पूछता हूं। जो आरएसएस के नेता इंद्रेश कुमार ने बोला और उन्होंने एक बड़ी बात बोली, हालांकि आरएसएस ने उसने अपने आप को डिस्टेंस कर लिया है, उनका कहना था कि बीजेपी का अति आत्मविश्वास जो था वो बीजेपी को, बीजेपी को हरा दिया, अहंकार की भी बात कही उन्होंने। इस पर आपके विचार क्या है?
जब संघ ने स्पष्ट कर दिया है कि जो कुछ इंद्रेश जी ने कहा है वो संघ का विचार नहीं है, तो फिर अपने को बोलने का कोई तर्क ही नहीं बनता है।
लेकिन क्या एक, एक बार बार ये बार बार आ रहा है, अब इसको अन्यथा ना लिया जाए, सवाल बड़ा डायरेक्ट है, क्या इस बार एक नैरेटिव बनाने की कोशिश है कि आरएसएस बीजेपी के लिए नहीं काम कर रही थी?
नहीं, ये हमेशा होता रहता है। जब अटल जी की सरकार, ये अटल जी की सरकार थी उस समय भी यही प्रयास किया जाता था।
ये क्यों है?
ये दर्शाता है कि बीजेपी से लड़ने की अब सीधी ताकत ख्वाबों ख्यालों में भी नहीं है, तो कहीं कुछ अंदर से ही खोजने की कोशिश करो, शायद उसी में मुझे कुछ अपने ख्वाबों का सच दिखाई पड़ जाए।
जी, लेकिन ये संगीत सोम और बालियान में तो अंदर की बात बाहर आ रही है।
हाँ, वो विषय जहां तक है, देखिए उन दोनों ने एक दूसरे के बारे में बोला है, तो मुझे लगता है वो पार्टी फोरम के अंदर बोलना चाहिए था, मगर यहां तो मैं दूसरी बात कह रहा हूं। यहां तो क्या-क्या नहीं बोला गया है। यहां तो सीधे आम आदमी पार्टी ने कह दिया गठबंधन खत्म, और फिर भी नहीं समझ में आ रहा है।
चलिए, वो तो पार्टी पार्टी आपके तो नेता ही, उनकी तो पार्टी पार्टी लड़ रही है, आपके कुछ नेता लड़ रहे हैं, इसलिए सवाल पूछा मैंने।
और गठबंधन सुनिए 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 सुनिए, गठबंधन में रहते हुए कांग्रेस के नेता प्रतिपक्ष अधीर रंजन चौधरी ने बंगाल के लिए कहा there is no democracy in Bengal, मगर उसके बाद भी वो कहते हैं दिल्ली में ममता जी चाहिए to save the democracy in the country.
Okay okay, Satyaprakash Mishra, क्या आपको लगता है ये जो इलेक्शन है इसका सबसे बड़ा मैसेज ये है कि बीजेपी और मोदी तो चाहिए लेकिन एनडीए के साथ चाहिए, यानी मनमानी ना करे, ये बार बार विपक्ष कर रहा है।
देखिए इस फ्रेम में भी कंप्लीट आप नहीं डाल सकते। ठीक है, मैंडेट कम है, जो टारगेट था उससे कम है, कभी-कभी स्कोर कम बना लेते हैं, लेकिन आप इसको स्पष्ट रूप में कि नहीं हमको मोदी जी तो चाहिए लेकिन एनडीए के साथ चाहिए, ऐसा भी नहीं है।
पर केसी त्यागी ने बोला 400 400 पार की जो बात थी उसका मैसेज गलत चला गया।
एनडीए हमेशा वो ठीक है। देखिए जो जिन जिन्होंने इतना अच्छा काम किया, 25 करोड़ अगर गरीब गरीबों को गरीबी रेखा से ऊपर पहुंचाया होगा, इतने शौचालय बनवाए, गरीबों के लिए घर बनाया, तो उनके मन में यह सपना जरूर रहा होगा कि चलो इस बार अच्छा परफॉर्म करते हैं।
चलिए मैं एक आप एनडीए एनडीए के घटक दल हैं, पीछे तस्वीर चल रही है, एक सेकंड, एक एक ये एनडीए के साथ रहेंगे, ये ये तो पहले ही जा रहे हैं, ये एकनाथ शिंदे, ये
इलेक्टोरल बॉन्ड पे एक पॉइंट, एक पॉइंट बिल्कुल रहेंगे, हैं हैं, हाँ मौजूद, हाँ रहेंगे। ये तो एनडीए के कन्वेनर कभी रहते, वो बिल्कुल रहेंगे, चट्टान की तरह रहेंगे, बिल्कुल रहेंगे, बिल्कुल रहेंगे।
और इनके बारे में कुछ कह पाएँगे? पक्का पक्का कंफर्म लॉक कर दिया जाए।
सबसे लंबे, बिल्कुल देखिए, सबसे नहीं, आप लोग ने ताली बजाई, सबसे लंबा समय वो एनडीए के साथ रहे हैं। बिल्कुल बिहार में पहली बार सरकार बनाई वो एनडीए के साथ थे, केंद्र में पहली बार जब मंत्री थे वो एनडीए के साथ थे और अभी वो एनडीए के साथ हैं। उन्होंने स्पष्ट एनडीए की
अब मैं मैं एक बात
जी जी एक जी,
बैठक में कहा, मुझे इलेक्टोरल बॉन्ड पे कहना उस बच्चे को, आपको पता है कि तिरसठ प्रतिशत इलेक्टोरल बॉन्ड का पैसा विपक्ष की सारी पार्टियों ने लिया है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला पढ़िए, उसने कहा यह संविधान के अनुरूप नहीं है, पारदर्शी होना चाहिए कि कौन किसको पैसा दे रहा है। जब इलेक्टोरल बॉन्ड का विधेयक अरुण जेटली जी रख रहे थे, आप उस वीडियो को देखिएगा, विपक्ष में बहुत खुशी है, बहुत मुस्कुराहट है कि कुछ पैसा विपक्ष को मिले। इसमें एक बहुत बड़ी बात है कि अगर आपके पड़ोसी को कोई पैसा दे रहा है और आपको जानकारी मिल रही है तो आप उसके खिलाफ हो जाएंगे। तो यहां पर एक संवैधानिक स्थिति में पारदर्शी रहे ना रहे, इस पर विवाद है।
अब आपके घटक दलों की बात कर लेते हैं। मैं आपसे ये जानना चाह, नहीं नहीं नहीं, नहीं आप नहीं नहीं घटक दलों पे बोलिए ना।
नहीं, इसी पे बोल लें दो, तो दो
मैं कह रहा हूं कि अब विधानसभा चुनाव भी के कांग्रेस के साथ लड़ेगी, क्योंकि कांग्रेस के कुछ नेता कह रहे हैं कि अब हमारा राइट ज्यादा बनता है सीटों पे लड़ने का, यानी 100 सीटों पे कांग्रेस चुनाव लड़ेगी विधानसभा चुनाव में।
नहीं, ना तो कांग्रेस की तरफ से अभी ऐसा कोई बयान आया है, ना ना अभी विधानसभा चुनाव है, कितनी सीटों पर कौन लड़ेगा ये निर्णय हम नहीं, हम संभावना यही है कि साथ ही लड़ेंगे।
फिर दोनों आप लोग साथ हैं विधानसभा के लिए भी, विधानसभा आप लोग साथ हैं पर साथ ही लड़ेंगे, ठीक है। अब सवाल कुछ ऑडियंस के, कुछ दो तीन सवाल जो पूछना चाहे, आपका क्या सवाल है? खड़े होकर पूछिए सवाल।
प्रणाम सर। सर सुधांशु द्विवेदी जी से मेरा सवाल है कि नीतीश कुमार जी का और चंद्रबाबू नायडू जी का इतिहास काफ़ी अच्छा नहीं रहा है। वो पलट जाते हैं, सरकार गिर जाती थी, पिछली बार भी एक वोट से सरकार गिर गई थी अटल जी की। तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे कि किस तो कितना आश्वासन दिया है कि वो आपकी सरकार चलाने में मदद करेंगे?
ये तो सबका सवाल है सर,
सुनिए सर, इस सवाल में किस प्रकार का नैरेटिव और कितना यथार्थ है मैं बताना चाहता हूं। 1995 में हमारा नीतीश कुमार से गठबंधन हुआ, उनतीस साल में 26 साल नीतीश कुमार हमारे साथ रहे, डेढ़ डेढ़ साल के दो स्पैन छोड़ के। चंद्रबाबू नायडू, सुनिए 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 सुनिए,
लेकिन रिसेंटली बीते तीन साल में पलटना ज्यादा हो गया।
जी हिंदुत्व की बात करते हैं। अभी थोड़ी देर पहले उन्होंने बोला कि अपोजिशन पार्टी पूरे हिंदू धर्म का विनाश करना चाहती है, लेकिन
मैंने नहीं बोला, ये डीएमके ने बाकायदा, सुनिए, वो कॉन्फ्रेंस की इरेडिकेशन ऑफ सनातन धर्म, सनातन धर्म का समूह, इस पे दो दिन का सेमिनार हुआ जिसमें तमिलनाडु सरकार के लोग गए और राहुल गांधी ने रायबरेली में अपनी रैली में बोला कि डीएमके वालों ने हमारा साथ दिया।
अब वही मैं बोल रहा हूँ। बिहार बिहार में जीतन राम मांझी जी बोलते हैं कि राम काल्पनिक है, उनको आपने मंत्री बना दिया, उनको आपने मंत्री बनाया है।
बोलते हैं नहीं, बोलते थे, ये बोल रहे हैं।
वो कह रहे मंत्री बनाया जीतन राम मांझी को।
नहीं नहीं, अब यही सुनिए जनाब, उन्होंने हमारे साथ रहते हुए कभी नहीं बोला। सुनिए, हमारे साथ रहते हुए कभी नहीं बोला, उनकी उपस्थिति में वंदे मातरम जय श्री राम के नारे लगे, इनके साथ रहते हुए बोल रहे हैं।
जी
मेरा सवाल सुधांशु जी से है, उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार में इंदिरा गांधी को भारत रत्न दिया तो वो गलत है, तो क्या मोदी सरकार में नरेंद्र मोदी के नाम से स्टेडियम बनाया जाता है?
सुनिए सुनिए, एक मिनट, एक मिनट, मैं इसका जवाब देना चाहता हूं।
जी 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 ठीक है, सवाल सवाल सवाल।
सुनिए सुनिए मेरी बात सुनिए मेरे भाई, सुनिए बेटा, इनको मैं स्पष्ट करना चाहता हूं। भारत रत्न देने वाली जो कमेटी होती है उसका चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर होता है। प्राइम मिनिस्टर, अब पूरी बात सुनिए भाई, और जो स्टेडियम का नाम रखने वाली कमेटी होती है वो उस खेल की इकाई का चीफ होता है।
बात रामपुर गांव की भी होनी चाहिए। आप बोल रहे हैं अयोध्या में अगर बीजेपी हारी है तो उसका रीजन क्या है? डेवलपमेंट, ठीक आपने बोला। तो रामपुर गांव की भी बात करता हूं जहां पंचायती राज में प्रधानमंत्री वो आवास योजना है, उसके तहत 534 आवास वहां पे आवंटित हुए, ये सत्यापित है, ठीक। लेकिन वहां पे भी बीजेपी हारी और वहां पे एक विशेष वर्ग के लोग हैं जिसके वजह से एक वोट बीजेपी को नहीं मिला।
वोट उतने भी नहीं मिले।
तो क्या वो जो लाभ है वो धर्म के आधार पर मिला? वहां पे 100% जो मतदाता है वो विशेष संप्रदाय से है।
ओके, ये देखिए, ये
खबर है वो फर्जी खबर, ये 534 आवास की खबर फर्जी है।
तो ये जनादेश क्या है? वहां का जनादेश बीजेपी के हित में नहीं है क्या?
534 आवास की खबर फर्जी है। हाँ, इतना जरूर है, नरेंद्र मोदी जी ने जो गांव गोद लिया था उसमें वो हारे हैं, इतना जरूर है।
क्या वो गांव खोदा नहीं था तो क्या यहाँ का गांव जीतने के लिए समाजवादी पार्टी ने खोदा था?
नहीं नहीं, ये जो 534 आवास कह रहे हो आप,
ठीक है, ठीक है, अब अब सवाल हुआ, बहस नहीं
नहीं, वैसे मेरा पहला
किसी एक गांव में।
कर रही, सवाल हो गया।
जो सवाल था उसका जवाब नहीं मिला। एक लाख सत्तर हजार से अखिलेश जी जीते और तीन लाख नब्बे हजार से राहुल गांधी जीते।
चलिए, अब जो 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 जीता उनको शुभकामनाएं, जो जो जीता उसको शुभकामनाएं, जो जो हारा वो अगली बार दोबारा प्रयास करेगा।
अब किसके लिए खतरा ज्यादा है?
ये तो हमारा भारत का देश का जो लोकतंत्र है वो तो महान है। सबसे ज्यादा नमन है देश की जनता जनार्दन को जो मत डालने के लिए निकली, अगली बार और तेजी के साथ निकलिएगा। सबसे बड़ी बात है, और शुक्र है भगवान का, शुक्र है खुदा का कि ईवीएम की लाश बच गई। अगर कहीं बीजेपी को आ जाती 300 से ज्यादा सीटें तो यही मंच होता, यही कार्यक्रम होता और यही भाटी जी होते और यही हमारे विवेक श्रीवास्तव होते जो ईवीएम की अर्थी निकाल देते।